हेलो गाइज वेलकम टू बैक माई यूटूब चैनल आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ के आपके बात दोस्तों सैमसेंक का एसीडी का भी कोई भी डिवाइज हो इसी तरह का दोस्तों सेम बाइ स्टैप आपको करना है और तो सबसे पहले दौस्तों आपको जो एक ओप्शन ढूंड लेनी अपने फोन में आपको एक ओप्शन मिलती है सौफ्टवेर अपडेट इस पर दोस्तों कलिक करकर और दोस्तो हीटिंग की प्रोब्लम हंड़ड प्रसेंट आती है तो आपने दोस्तों अगर इस तरह कोई update आया है तो phone को update कर लेना है इससे दोस्तों आपकी यह problem solve हो सकती है उसके बाद दोस्तों आपने क्या करना है कि आपने अपने जो device care है उसमें जाकर देख लेना है कि आपकी जो memory होती है internal memory दोस्तों उसको check करना है कि आपकी वो internal memory भरी तो नहीं हुई है अगर दोस्तों यह आपकी जितनी भी MP होती है जैसे 64GB होती है वो full हो जाती है तो इसे भी दोस्तों यह problem आने लगती है अगर RAM जो आप application ज् phone को delete करना है और दोस्तों यहां से अपनी memory को clean करना है इस परकार से दोस्तों जब clean करते है तो इस परकार से आपका phone भी clean होता है और दोस्तों आपका phone slow चल ला है जो touch की speed कम होती है वो भी ज्यादा होती है तो इस परकार से दोस्तों आपने कुछ अपने phone को सही कर लेना है उसके बाद दोस्तों आप एक होर गलती करते हो अपने जो डिलीट फाइल होती है जैसे दोस्तों आप गैलरी में जाते हो यहाँ पर दोस्तों आपको जितनी फाइल डिलीट करते रहते हैं तो वह दोस्तों आपकी रिसाइकल बिन में चली जाती है तो यहां से दोस्तों आप पर डिलीट नहीं कर पाते हैं इससे दोस्तों आपके कहीं ज्यादा स्टोरेज बढ़ जाती है तो आपने दोस्तों उसको किस परकार से डिलीट करना है तो आपको सैंसेंग के डिवाइज में एक तीन बिंदी सी मिलती है चार बिंदी सी आपने उस पर क्लिक कर लेना है सैड म उनको टिलीट कर दोगे तो आपके दोस्तों हैंग की प्रवल्म है ही से ही solve होने लगती है कि आप अपने फोन को अपने आप ही हैंग करते हैं क्योंकि दोस्तो आप इसमें से जो फालतु की फाइल होती आ हैं जा दोस्तों आपके फोन में ऐसे ही अपने आप software डाउनलोड होत सकते हो इसके बाद दोस्तों आपका फोन बहुत स्लो चलड़ा है तो आपको एक सेटिंग करने अपने अपने ऐंपिल फोन में बड़ी तो दोस्तों करें करके mass कौने कर दोस्तों आप आपले गई चौन में दोस्तों unknown के the 친 पर 길 करूंपरिणी दोस्तों आपको developer option की दोस्तो developer option जो open हो जाएगा उसके बाद दोस्तो आपने developer option को click कर लेना है यहां से दोस्तो जैसी click करते तो आपने दोस्तो इस पर नीचे की और scroll करते जाना है जैसे दोस्तो आप इसको scroll करते जाते तो यहां पर दोस्तो आपने दो से तीन सेटिंग करनी है जो मैं आपको बताने वाला हूँ तो नीचे के और स्क्रोल करते जाना है यहाँ पर दोस्तो आपको एक option मिलती है window animation scale यह दोस्तो आपकी off होती है तो यहाँ पर दोस्तो आपने इसको 1x पर कर देना है जो उसके बाद दोस्तो एनिमेटर डुरेशन scale होती है उसके बाद दोस्तो आपको यहाँ पर देख सकते हैं मैंने भी 1x की है इस परकार से दोस्तो आपने इन तीन सैटिंगों को इसी परकार से कर देना है 1x तो इस परकार से दोस्तो आपके जो हैंक की प्रवल्म है जब फोन बहुत स्लोग चल लाए जब टच की स्पीड भी बहुत कम है तो इस परकार से आप दोस्तों उसको सॉल्व कर सकते हो तो आपको दोस्तों यह वीडियो कैसी लगी है वीडियो की कमेंट सेक्शन में जुरूर बताएं और वीडियो को दोस्त subscribe क्योंकि दोस्तों हम आपके लिए ऐसी न्यू से न्यू वीडियो बनाते रहते हैं मिलते हैं किसी next वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई